Guys what's up, I hope आप सब लोग शानदार, मजेदार, धमाकेदार होंगे। तो यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, यहाँ पे हमारे honourable prime minister Narendra Modi ji की तरफ से एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट आया है। This is regarding crypto currency. तो यहाँ पे फाइनली गवर्नमेंट ने cryptocurrency के बारे में बात करना शुरू कर दिया है। तो यहाँ पे क्या-क्या डिस्कस हो रहा है, फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से क्या डिस्कस हो रहा है, और इनका जो पैनल है यहाँ पे काफी सारे जो स्टेक होल्डर्स को बुलाया जा रहा है, ये सारे लोग यहाँ पे मिलके क्या यहाँ पे फ्यूचर में क्या प्लान आने वाला है, इंडियन गवर्नमेंट cryptocurrency के बारे में क्या सोचती है, क्या एक पॉजिटिव रेगुलेशन आएगा या फिर एक बैन आएगा, उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। साथ में आपको पता होगा यहाँ पे Rahul Gandhi Ji की तरफ से एक यहां पे ट्वीट आया था, bitcoin scam is big. तो यहां पे ये क्या कहना चाहते हैं इसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले। इंडिया में cryptocurrency bitcoin के बारे में काफी ज्यादा नए डेवलपमेंट्स हो रहे हैं। इंडियन गवर्नमेंट ने अब cryptocurrency पे फोकस करना शुरू कर दिया है, तो जल्द ही यहां पे एक बहुत बड़ा मूव देखने मिलेगा और वो मूव क्या हो सकता है उसका पूरा एनालिसिस आज के वीडियो में करने वाले हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। साथ में यहां पे bitcoin में भी एक बहुत बड़ा उछाल जल्द ही आप देख सकते हो, उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ज्यादा आज का वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला है, पूरा वीडियो देखिए। यहां पे सारी चीजें जो मैं एक्सप्लेन करता हूं अगर आपको अच्छी लगती है, पसंद आती है, समझ में आती है और आप cryptocurrency से एक अच्छा खासा बेनिफिट बुक करते हो, डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिए, बिकॉज आपको पता होगा आपका एक लाइक ही मेरे मोटिवेशन को यहां पे हंड्रेड एक्स कर देता है। और अगर आप नए हो, it is very important to subscribe to the channel. Hey guys, I am Keyur, you are watching Crypto King YouTube channel. चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आई होप यहाँ पे आप मेरा जो स्क्रीन है क्लियरली देख पा रहे हो, राइट। यहाँ पे मोदी जी, जो आप यहाँ पे देख सकते हो, PM prime minister Modi chairs high level meeting over cryptocurrency and related issues. तो यहाँ पे cryptocurrency के बारे में मोदी जी ने यहाँ पे एक मीटिंग की थी। यहाँ पे cryptocurrency के जो प्रोस है, cryptocurrency के जो कॉन्स है, मतलब पॉजिटिव साइड्स है, नेगेटिव साइड्स, उसके बारे में यहाँ पे डिस्कशन किया गया। अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे नीचे जाके देखते हैं तो आप देख सकते हो, the crucial meeting comes after RBI Governor Shaktikanta Das sounded alarm on cryptocurrencies, cautioning investors on the potential pitfalls of the digital currencies. तो यहाँ पे शशिकांता दास जी ने ये बोला था कि यहाँ पे cryptocurrency में आपको पता ही होगा, एक दिन यहाँ पे bitcoin का प्राइस, मई में bitcoin का प्राइस था सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर्स, उसके बाद दूसरे दिन वापस मतलब एक बहुत बड़ा डंप आया, उसका प्राइस चला गया थर्टी थाउजेंड डॉलर्स, राइट। तो यहाँ पे आरबीआई ने ये कंसर्न दिखाया है कि यहाँ पे cryptocurrency जो इतना ज्यादा यहाँ पे फ्लक्चुएट होता रहता है, इसका प्राइस यहाँ पे बहुत ज्यादा वोलेटाइल है। तो यहाँ पे लोग, मतलब देखो यहाँ पे जो होल्ड करता है, those hold for long term, उनके लिए कोई भी टेंशन नहीं है। लेकिन जो नए लोग मार्केट में आते हैं वो यहाँ पे बहुत ज्यादा, कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आती है जब वो बहुत ज्यादा पैनिक हो जाते हैं, जिससे यहाँ पे फाइनेंशियल, जो इंडिया की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है उस पर इंपैक्ट डालता है। तो ये चीज यहाँ पे शशिकांता दास जी ने बोली। लेकिन उसके बाद यहाँ पे एक बहुत बड़ी मीटिंग इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से की गई और यहाँ पे आपको पता होगा इंडियन गवर्नमेंट जो स्टेक होल्डर्स है, मतलब यहाँ पे इंडिया के जो बड़े-बड़े एक्सचेंजेस है, फॉर एग्जांपल वजीरएक्स, कॉइन डीसीएक्स, कॉइन स्विच, कुबेर, तो ये सारे एक्सचेंजेस के साथ यहाँ पे एक मीटिंग करने वाला है और यहाँ पे डिस्कशन होने वाला है कि cryptocurrency की पॉजिटिव साइड्स क्या है और cryptocurrency के ड्रॉबैक्स क्या है, उसको यहाँ पे किस हिसाब से रेगुलेट किया जाए और उसको मतलब जो नेगेटिव साइड्स है, जो ड्रॉबैक्स है, यहाँ पे काफी सारी वो सारी चीजों के बारे में मैं यहाँ पे धीरे-धीरे डिस्कस करूंगा। लेकिन I hope आप यहाँ पे समझ पा रहे हो। यहाँ पे देखिए cryptocurrency is a very serious concern from a macro economic and financial stability, जो मैंने यहाँ पे आपको बताया, राइट। पंप होता है कभी डंप होता है, राइट। लेकिन किसी भी मार्केट में ये पंप डंप तो देखने मिलता है, लेकिन फॉर लॉन्ग टर्म यहाँ पे आपको पता होगा blockchain technology is the future, cryptocurrency is the future. तो यहाँ पे एक चीज समझनी है कि government of India cryptocurrency को कभी भी बैन करने का नहीं सोचेगा, लेकिन उसके ऊपर एक पॉजिटिव रेगुलेशन लाया जाएगा। Because आपको पता होगा कि यहाँ पे टेररिस्ट एक्टिविटीज के लिए cryptocurrency को यूज किया जाता है। यहाँ पे आपको कर्नाटका का एक केस भी पता होगा जिसके बारे में यहाँ पे राहुल गांधी ने एक ट्वीट की है, तो उसके बारे में भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Government will continue to proactively engage with the experts and other stakeholders, source added. The issue cuts across geographical borders. It was felt that it will also require global partnerships and collective strategies. तो यहाँ पे बाकी सारी जो कंट्रीज है उसके साथ भी यहाँ पे इंडिया वर्क करेगा कि cryptocurrency को किस हिसाब से रेगुलेट किया जाए। आपको पता होगा कि जो बड़ी-बड़ी कंट्रीज है, यूएसए है, तो यहाँ पे काफी सारे cryptocurrency रिलेटेड रेगुलेशंस आ रहे हैं जो हम कंटिन्यूअसली वीडियोस में कवर करते हैं, राइट। लेकिन I hope ये चीज आपको समझ में आई होंगी। और यहाँ पे आपको पता होगा जो यहाँ पे विंटर सेशन आने वाला है जो अराउंड दिसंबर में स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे ऐसी भी बातें चल रही है कि पार्लियामेंट का जो विंटर सेशन होगा उसमें यहाँ पे गवर्नमेंट cryptocurrency के लिए एक रेगुलेशन ला सकती है एंड वो जो रेगुलेशन आएगा वो डेफिनेटली यहाँ पे एक पॉजिटिव रेगुलेशन होगा। तो जो लोग ऐसा सोच रहे हैं कि यहाँ पे cryptocurrency बैन हो जाएगा इंडिया में, तो ये चीज यहाँ पे नहीं होने वाली, लेकिन यहाँ पे एक पॉजिटिव रेगुलेशन लाया जाएगा। Because आपको पता होगा 2017 में यहाँ पे आरबीआई ने cryptocurrency को बैन किया था, लेकिन मार्च 2020 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर आया और उस ऑर्डर में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला है कि यहाँ पे जो आरबीआई का 2017 वाला जो यहाँ पे बैन था वो अभी यहाँ पे लागू नहीं होता, राइट। तो ये भी हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट जो सुप्रीम कोर्ट का मार्च 2020 वाला जो ऑर्डर था वो भी हमारे लिए यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर बन जाता है। तो I hope यहाँ पे एक जो चीज मैंने समझाई, देखिए private digital currencies have gained popularity in the past one decade और so, but regulators and governments have been sceptical about the currencies and apprehensive about the associated risk, right. तो मार्केट में रिस्क तो रहता है, but those who hold for long term उनके लिए यहाँ पे बिल्कुल भी रिस्क नहीं रहता है। तो I hope ये चीज आपको समझ में आई होंगी। अब साथ में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, देखिए Government concern over crypto use for laundering and terror. तो मैंने आपको जो दो चीजें बताई, एक है मनी लॉन्ड्रिंग, दूसरा है यहाँ पे टेररिस्ट एक्टिविटीज, राइट। तो गवर्नमेंट को सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे ये मनी लॉन्ड्रिंग के लिए cryptocurrency यूज ना हो और यहाँ पे टेररिस्ट एक्टिविटीज के लिए यूज ना हो, राइट। तो, तो इसको यहाँ पे इस हिसाब से कोई पॉजिटिव रेगुलेशन लाया जाएगा कि यहाँ पे एक्सचेंजेस के पास जो भी डेटा है वो शायद गवर्नमेंट ट्रैक कर सकती है। और ये चीजें यहाँ पे फ्यूचर में जब पार्लियामेंट का ये सारी चीजें मतलब डिटेल में तो हमें तब पता चलेगी जब यहाँ पे फ्यूचर में एक रेगुलेशन आता है जो यहाँ पे पार्लियामेंट में cryptocurrency regulation bill pass होता है, राइट। तो ये I hope यहाँ पे मेजर कंसर्न वही है, money laundering and terrorist activities, right. तो ये चीज I hope आपको समझ में आई होंगी। तो जो लोग आपको ये बोल रहे हैं, यहाँ पे देखिए cryptocurrency law coming soon in India, prime minister chairs की मीटिंग। यहाँ पे पाँच पॉइंट्स के बारे में नरेंद्र मोदी जी ने यहाँ पे डिस्कस किया है, जिसके बारे में मैंने भी यहाँ पे आपसे बात की, राइट। यहाँ पे काफी सारे news में आप वही चीज देख पा रहे हो कि money laundering and terror financing, right, यही दो यहाँ पे मेजर कंसर्न है। तो I hope यहाँ पे ये चीज आपको समझ में आई होंगी कि जो crypto रेगुलेशन बिल आने वाले हैं वो हमारे लिए this is a very positive for the Indian cryptocurrency market. इसमें कोई भी जो भी investors है, मतलब आप लोग हो, मैं हूँ, हमें यहाँ पे कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, because this will be positive. यहाँ पे जो नेगेटिव साइड है cryptocurrency को जिस नेगेटिव चीजों के लिए यूज किया जाता है, for example money laundering and terror financing, इसको यहाँ पे स्टॉप करने के लिए गवर्नमेंट अपने स्टेप्स लेगी। लेकिन यहाँ पे जो यूजुअल investors है, जो यहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं, ट्रेड करते हैं, उनके लिए डेफिनेटली कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो I hope ये चीज आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको समझ में आई है definitely you can let me know in the comment section below. अब यहाँ पे काफी सारे मुझे ये क्वेश्चंस आ रहे थे कि सर यहाँ पे एक नया टोकन मार्केट में आया है जिसका नाम है Jai Ho, तो यहाँ पे उसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, जैसे यहाँ पे उनकी वेबसाइट पे आप देख सकते हो, is India first actual community crypto token. यहाँ पे उनकी ऐप भी है जो आप प्ले स्टोर में, ऐप स्टोर में जाके यहाँ पे उनकी ऐप देख सकते हो। लेकिन यहाँ पे उनका खुद का इन लोगों ने टोकन लॉन्च किया, आप देख सकते हो, no big promises, just a loyal community to grow over time. और अगर आप इस टोकन को बाई करना चाहते हो तो यहाँ पे ये टोकन का कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस आपको यहाँ पे मिल जाएगा, डायरेक्टली आप इसको कॉपी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे पैनकेक स्वैप में जाके यहाँ पे बीएनबी के साथ इस टोकन को यहाँ पे स्वैप कर सकते हो, राइट। यहाँ पे क्यों आपको इस टोकन में इन्वेस्ट करना चाहिए, तो यहाँ पे इनका मिशन देखिए, माई Jai Ho ऐप। तो आप एक बार प्ले स्टोर में जाके ये इनकी ऐप भी देख सकते हो। साथ में यहाँ पे काफी सारी नई यूटिलिटीज आ रही है, आप देख सकते हो, Jai Ho eco swag store, यहाँ पे इनका एनएफटी मार्केट प्लेस भी आने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इनका टोकनॉमिक्स। अगर टोकनॉमिक्स यहाँ पे देखते हो तो two percent is reserved for holders reward. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो भी Jai Ho टोकन के होल्डर्स होंगे उनके पास ये लोग यहाँ पे मतलब जो भी ट्रांजेक्शंस होते हैं वो ट्रांजेक्शंस में से जो टू परसेंट फीस होती है उसको यहाँ पे सारे होल्डर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा, जिससे अगर आप इस टोकन को होल्ड करते हो तो आपके टोकन्स यहाँ पे फ्यूचर में बढ़ते जाएँगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है।
साथ में यहाँ पे ये लोग four percent that will be use for the liquidity pool, one percent will be use for auto burn and two percent will be use for charity wallet. तो यहाँ पे किसी भी टोकन में हम जब इन्वेस्ट करते हैं उससे पहले उसका रोड मैप देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फेज वन में इनका कम्युनिटी बिल्डिंग, वेबसाइट बिल्डिंग, ये सारी चीजें यहाँ पे व्हाइट पेपर रिलीज, ये सारी चीजें यहाँ पे हो चुकी है, राइट। अभी यहाँ पे फेज टू में आप देख सकते हो इनका यहाँ पे coin gecko, coin gecko, coin market cap listing, तो यहाँ पे इनकी कॉइन गीको लिस्टिंग भी आ चुकी है, तो आप उनकी वेबसाइट पे आके एक बार देख सकते हो, राइट। यहाँ पे काफी सारी अप्लाई फॉर एस्टेब्लिश एक्सचेंजेस, ये लोग काफी ज्यादा एक्सचेंजेस में लिस्ट करने वाले हैं, तो ये सारी डिटेल्स यहाँ पे दी हुई है। साथ में जैसे ही ये हो जाता है उसके बाद इनका खुद का e commerce store, influencer partnership, road shows, buybacks and burn, साथ में यहाँ पे ये लोग अपना एनएफटी मार्केट प्लेस भी लॉन्च करने वाले हैं, राइट। तो यहाँ पे इनका विजन काफी ज्यादा आगे है, इनका गोल है we support no poverty, we support zero hunger, we support save earth, we support free education. तो ये इनका गोल है और अगर आप इस गोल में यहाँ पे पार्टिसिपेट करना चाहते हो, इस प्रोजेक्ट में अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो और अगर आपको लगता है, आप देख सकते हो कॉइन गीको, कॉइन मार्केट कैप, यहाँ पे आप डेफिनेटली इस टोकन में इन्वेस्ट कर सकते हो, जिसका कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस मैंने यहाँ पे आपको दे दिया है। और पैनकेक स्वैप आपको पता ही होगा कि प्ले स्टोर से ट्रस्ट वॉलेट डाउनलोड करना है, वहां से डी एप्स में जाना है, पैनकेक स्वैप डॉट फाइनेंस में जाना है, डायरेक्टली यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस जो है टोकन को स्वैप करना है। किसके साथ, बीएनबी, बीयूएसडी, कोई भी आपके पास बैप ट्वेंटी वाले जो टोकन है उसको यहाँ पे आप बीएनबी नीचे आपको लेना है यहाँ पे इसका टोकन Jai Ho टोकन। उसके बाद आपको जितना one B N B, two B N B, three B N B, zero point one B N B, आपको जिस हिसाब से यहाँ पे investment करना है आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। I hope यहाँ पे Jai Ho के बारे में जो भी डिटेल्स थी मैंने यहाँ पे बता दी है। साथ में इनका व्हाइट पेपर अवेलेबल है, इनका सिक्योरिटी ऑडिट हो चुका है, तो वो भी आप इनकी वेबसाइट पे आके देख सकते हो, जिसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो I hope यहाँ पे Jai Ho टोकन के बारे में सारी चीजें जो भी क्वेश्चंस आए थे आपको समझ में आया होगा। Rahul Gandhi Ji की तरफ से एक जो यहाँ पे ट्वीट आया था, bitcoin scam is big. तो यहाँ पे आपको पता होगा कर्नाटका की जो स्टोरी है, यहाँ पे bitcoin में एक बहुत बड़ा स्कैम हुआ है। Bitcoin is not a scam, यहाँ पे ये नहीं बोलना चाहते। यहाँ पे इन्होंने जो वर्डिंग्स यूज किया है उससे काफी ज्यादा लोगों को यहाँ पे बहुत ज्यादा टेंशन हो गया, लेकिन कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। काफी ज्यादा मतलब ये टेररिस्ट एक्टिविटी और मनी लॉन्ड्रिंग के लिए जो पैसा यूज किया जाता है वो यहाँ पे bitcoin में डाला जाता है, उसके बाद मनी लॉन्डर किया जाता है, राइट। तो ये चीज के बारे में कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे थोड़ा सा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में जो भी यहाँ पे बड़े जो पर्सनालिटीज होते हैं, बड़े इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, वो जब यहाँ पे ट्वीट करते हैं तो उनको पहले ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है उसके बारे में देखना चाहिए, उसके बाद यहाँ पे वो ट्वीट कर सकते हैं, राइट। ये ऐसी ट्वीट्स की वजह से यहाँ पे कहीं कहीं बार ऐसा होता है कि मार्केट में थोड़ा सा पैनिक हो जाता है, बट नथिंग टू वरी। यहाँ पे Bitcoin is not a scam, लेकिन यहाँ पे जो bitcoin का यूज करके जो स्कैम किए जा रहे हैं, जिसके बारे में यहाँ पे मोदी जी ने भी बताया, तो ये चीज के बारे में यहाँ पे ट्वीट की गई है। तो आई होप यहाँ पे कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगी। साथ में हम लोग bitcoin के बारे में बात करते हैं, तो अगर आप bitcoin का चार्ट यहाँ पे देखते हो, this is the bull run of 2013। 2013 में आपको क्या देखने मिला था, एक बहुत बड़ा पंप आया, राइट। उसके बाद यहाँ पे तीन साल का वेट, तीन साल के वेट करने के बाद क्या हुआ, जब यहाँ पे ऑल टाइम हाई को bitcoin का प्राइस टेस्ट कर रहा था, तब यहाँ पे माइनर एक डंप देखने मिला था। This is a weekly chart. Weekly chart में आप ध्यान रखो, यहाँ पे एक डंप देखने मिला था। जैसे ही डंप आया, उसके बाद जब रीटेस्ट किया, यहाँ से रीटेस्ट पास हुआ, उसके बाद यहाँ पे कितना प्राइस था, यहाँ पे आप देख सकते हो वन थाउजेंड वन हंड्रेड डॉलर्स के आसपास था। तो उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत बड़ा, मतलब कितने परसेंटेज, परसेंटेज भी आपको दिखा देता हूँ कितने परसेंटेज का पंप bitcoin के प्राइस में 1500 परसेंटेज का पंप देखने मिला। यहाँ पे दूसरी चीज भी आप देख सकते हो, क्या यहाँ पे ऑल टाइम हाई कितना पहुंचा, अराउंड नाइनटीन ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स। जब वापस bitcoin यहाँ पे 2021 में जब ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स को यहाँ पे क्रॉस कर रहा था, उस टाइम पे भी यहाँ पे उसको थोड़ा सा रिजेक्शन, थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो ऑल टाइम हाई क्रॉस कर रहा था, वहां से थोड़ा सा रिजेक्शन मिल रहा था, बट जैसे ही ऑल टाइम हाई उसने क्रॉस किया, कितना पंप देखने मिला वो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। तो आप एग्जिट देख सकते हो, यहाँ पे 200% का पंप देखने मिला, राइट। तो अभी करंटली आपको क्या देखने मिल रहा है, currently Bitcoin is testing its all time high in a weekly chart, और जैसे ही यहाँ पे इसको क्रॉस करता है, एक कैंडल क्लोजिंग इसके ऊपर होती है, आप समझ सकते हो कि यहाँ पे देखो हिस्ट्री इज रिपीटिंग इटसेल्फ। यहाँ पे बहुत ज्यादा पंप देखने मिला, यहाँ पे बहुत बड़ा पंप देखने मिला, राइट। तो इसके बाद भी यहाँ से एक बहुत बड़ा पंप देखने मिलेगा, जो यहाँ पे bitcoin के प्राइस को एक लाख डॉलर तक ले जाने की ताकत रखता है। तो आई होप ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आई होगी। और कोई क्वेश्चन है definitely you can let me know in the comment section below. बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो ट्विटर अकाउंट मेरा keyur rohit है, इसको फॉलो कर सकते हो। और दोस्तों आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो पसंद आया है डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिए, बिकॉज आपको पता होगा आपका एक लाइक ही यहाँ पे मेरे मोटिवेशन को हंड्रेड एक्स कर देता है। शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब के बाद में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, Jai Hind.